निर्वाचन विभाग ने दो चरणों में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर तैयारियां पूरी की हैं। इन तैयारियों में ईवीएम की एफएलसी से लेकर ट्रेनिंग, पर्यवेक्षक से लेकर मतदान और मतगणना की प्रक्रिया को लेकर मुख्य निर्वाचन अधिकारी प्रवीण गुप्ता ने हमारे सहयोगी डॉक्टर ऋतुराज शर्मा से खास बातचीत की है।
लोकसभा चुनाव की घोषणा हो चुकी है और हमारे साथ हैं मुख्य निर्वाचन अधिकारी प्रवीण गुप्ता। इनसे बात करते हैं कि राजस्थान को लेकर क्या तैयारी है, चूँकि दो चरणों में चुनाव संपन्न होना है, किस तरह की तैयारी है, दो चरणों में चुनाव हो रहा है और पहला दूसरा ही फेज है।
देखिए, आज से जो आदर्श आचार संहिता लोकसभा चुनाव 2024 के लिए लागू हो गई है। राजस्थान का जो चुनाव है वो दो चरण में होगा। पहले चरण में बारह लोकसभा सीटों पर और दूसरे चरण में शेष जो तेई तेरह लोकसभा सीटें हैं, साथ में जो बागीदोरा का एक विधानसभा का भी चुनाव है वो 26 अप्रैल को दूसरे फेज़ में होगा। इस तरह से जो आचार संहिता में मुख्य रूप से जो 24 घंटे में जो कार्य है वो सरकारी वेबसाइट है और जो भी प्रचार सामग्री है उसको हटाने का कार्य किया जा रहा है। आदर्श आचार संहिता के संबंध में कोई भी शिकायत या अपनी बात रखना चाहता है तो सी विजिल ऐप के माध्यम से आसानी से वो अपनी बात रख सकेगा।
छब्बीस अप्रैल को सर विधानसभा का जो बागीदोरा विधानसभा उपचुनाव भी है और 26 अप्रैल को दूसरे चरण का भी चुनाव है, जिसमें जो वहाँ के क्षेत्र के लोग हैं वो दो तरह की कास्टिंग करेंगे, वोट कास्टिंग, तो उसके क्या इंतजाम होंगे और किस तरह के निर्देश दिए गए हैं?
देखिए, वो दो दो तरह के ईवीएम रखी जाएंगी। दो ईवीएम होती हैं, एक एक्स्ट्रा स्टाफ पोलिंग स्टाफ लगता है, शेष सभी गतिविधियां सेम रहती हैं और उसकी जानकारी आमजन को प्रॉपरली दी जाएगी। जो जिला निर्वाचन अधिकारी है वो तैयारी कर रहे थे। ईवीएम का जो फर्स्ट लेवल चेक है बागीदोरा का वो काफ़ी काफ़ी दिन पूर्व किया जा चुका था। तो अब बाकी जिस तरह से चुनाव विधानसभा का हुआ था, बस दो ईवीएम लगेंगी अलग-अलग, जिसमें वो अपना विधानसभा का अलग कास्ट करेंगे और लोकसभा का अलग कास्ट करेंगे। इसी तरह से काउंटिंग में अलग-अलग कमरों में काउंटिंग होगी।
पात्र मतदाताओं को होम वोटिंग की जो सुविधा है लोकसभा चुनाव में पहली बार है, तो लोकसभा चुनाव के दृष्टिगत क्या, क्या मेजर्स अपनाए गए हैं, क्या उपाय किए गए हैं, किस तरह के निर्देश दिए गए हैं?
देखिए, ये पहली बार जैसे हमने विधानसभा में किया था तो पोस्टल बैलेट एक तो असेंशियल सर्विस वोटर्स हैं, साथ में जो होम वोटिंग है वो भी रहेगी। तो इस तरह से हमने एक ऐप भी बनाने की कोशिश की है पोस्टल बैलेट के लिए, जो हम सहूलियत दे सके कर्मचारियों को।
अ, सर, अभी भी मिशन पिचहत्तर रहेगा लक्ष्य पिछले बार के वोटिंग के हिसाब से?
प्रयास यही है कि हम लोग लोगों को सुविधा दें। गर्मी को देखते हुए हीट वेव या जो गर्मी में प्रबंध करने चाहिए, पीने के पानी की व्यवस्था, बैठने की व्यवस्था, बूथ मैनेजमेंट में हम लोग ऑक्सिलरी पोलिंग स्टेशंस कर लगभग दस पचानवे, ten ninety five, one thousand ninety five auxiliary polling stations बनाए।
तो ये हैं प्रवीण गुप्ता, मुख्य निर्वाचन अधिकारी। जो पूरे मेजर्स अपनाए जा रहे हैं उसके तहत यह विश्वास जता रहे हैं कि करीब करीब पिचहत्तर प्रतिशत तक वोटिंग हो सकती है इस लोकसभा चुनाव में। कैमरा पर्सन नरेंद्र के साथ Rituraj Sharma, first India news, Jaipur.